हेलो फ्रेंड्स, आज की recipe है सर्वगुण संपन्न, यानी कि चटपटी, हेल्दी, मज़ेदार और कम सामान से बनकर इंस्टेंट तैयार होने वाली, जिसे घर में कोई बच्चा भी बना ले। और हाँ, एक ही प्रकार के सामान के इस्तेमाल से आज हम बनाने वाले हैं दो recipe, वो भी झटपट। तो चलिए देर किस बात की शुरू करते हैं। तो इस recipe के बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर लेना है एक कप चावल। चावल मोटा बारीक जो भी हो आपके पास वो ले लें, अगर मोटा है तो आप मोटा भी ले सकते हैं। साथ में डाला है आधा कप मूंग दाल। मूंग दाल के फ़ायदे सभी जानते हैं, प्रोटीन फाइबर रिच है, बहुत हेल्दी है। साथ में दो चम्मच डालेंगे चना दाल। चना दाल ऑप्शनल है, आप चाहें तो चावल और मूंग दाल से भी इस recipe को बना सकते हैं। मूंग दाल हमारी साबुत वाली है। अब इसमें हम खूब सारा पानी डाल देंगे, खूब सारा मतलब इतना जितने में ये डूब जाए, और इसको हम रेस्ट पे छोड़ देते हैं कम से कम दो घंटे के लिए। अगर नाश्ता आपको सुबह बनाना है तो आप पूरी रात के लिए भी छोड़ सकते हैं, पर मैंने इसको इंस्टेंट बनाया है तो मैंने सिर्फ इसको दो घंटे के लिए ही सोक किया है। और दो घंटे में आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारी तीनों चीज़ें यहाँ पर फूल चुकी हैं। तो एक बार हम दोबारा से इन सारी चीज़ों को टंकी के नीचे ले जाके अच्छे से धो लेंगे, वॉश कर लेंगे और उसके बाद ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सी जार में बिना पानी के। तो हमने यहाँ पर तीनों चीज़ों को ऐड कर दिया है मिक्सी जार में। साथ में डाली है दो तीन कलियाँ लहसुन की, एक चौथाई चम्मच जीरा डाल के इसको हमने दरदरा पीस लिया है। अब इसमें डालेंगे हम एक चौथाई कप पानी, यानी कि थोड़ा ही पानी, और इसको पीस के रख देंगे एक साइड और कर लेते हैं छोटी सी तैयारी। दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं, एक चम्मच डाला है हमने इसमें आम के अचार का मसाला, साथ में डालिए थोड़ी प्याज, टमाटर, दोनों ही चीज़ें थोड़ी थोड़ी हैं और अतिरिक्त देने के लिए डाल रहे हैं थोड़ा सा अदरक, यहाँ पर गाजर और थोड़ी लिए पत्ता गोभी, थोड़ी लिए शिमला मिर्ची। सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से ऊपर नीचे बैलेंस करके ले सकते हैं, कम ज़्यादा या अपनी पसंद की सब्जियां भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल के सारी चीज़ों को हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे दिया है। अभी हमने एक मिक्सचर में कोई भी मसाले ऐड नहीं कर रहे हैं, पर उससे पहले हम डालेंगे यहाँ पर एक हरी मिर्च को बारीक कट कर कर, साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे चाट मसाला, यानी कि एक चौथाई चम्मच चाट मसाला। मसालों को भी अच्छे से मिक्स दे दिया। मिक्सचर बनकर हमारा रेडी है, चाहे चम्मच से बना ले चाहे हाथ से बना ले। अब मैं यहाँ पर सेम यही बॉल का इस्तेमाल करते हुए मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लूँगी एक प्लेट में, और इसी बाउल में ही ऐड कर रही हूँ मैं पिसा हुआ दाल चावल का मिक्सचर। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत परफेक्ट बनी हुई है, ना पतली है ना गाढ़ी है। अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच खाने वाला मीठा सोडा, यानी कि बेकिंग सोडा। आप यहाँ पर इनो सॉल्ट भी ले सकते हैं।
अब दोनों चीज़ों को अच्छे से इस मिक्सचर में हम ऐड कर देंगे। पानी वगैरह हमें इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको दिखा देती हूँ, अगर हम इस तरीके से लकीर खींचते हैं तो ये जो लाइन है आपस में नहीं मिल रही, इसका मतलब ये एकदम परफेक्ट है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर एक मीडियम साइज़ का पैन लिया है मैंने, ना ज़्यादा बड़ा है ना ज़्यादा छोटा है। आप ये काम तवे पर भी कर सकते हैं। एक चम्मच तेल डालेंगे और साथ में डालेंगे थोड़ी सी सरसों। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप ऐसा करना चाहें तो करें, नहीं तो सीधा पैन में एक चमचा बैटर भरकर इस तरीके से डाल दे। फैलाना नहीं है आपको, ये अपने आप फैल जाएगा जितना इसको फैलना होगा। बीच में जो हमने आलू मसाला बना के रखा है उसकी इस तरीके से बड़ी सी टिकिया बनाकर सेट कर देंगे और ऊपर से बिल्कुल थोड़ा सा मिक्सचर हमें डालना है, एक चमचा भरकर नहीं डालना है, नहीं तो ये जो हमारा नाश्ता बहुत मोटा हो जाएगा। और इसको ढककर हम डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। बहुत अच्छे से पक जाता है और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और ऊपर से देखने से ही पता लग रहा है हमारा अच्छे से सिक चुका है। इस नाश्ते की खासियत ये ना तो ये चिपकता है, ना ये फटता है, ना ये टूटता है और बहुत क्रिस्पी, कुरकुरा, मज़ेदार, टेस्टी और सबसे बड़ी बात हेल्दी होता है। और दोनों तरफ से हमने इसको अच्छे से सेक लिया है। अब दूसरी साइड भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। अभी ये हल्की कच्ची लग रही है मुझे, तो मैं इसको दूसरी साइड से भी दोबारा से अच्छे से सेक लूँगी। आप धनिया पत्ती डाल के इस तरीके से इसे गार्निशिंग कर सकते हैं या इसके बिना भी। बस ये हमारा नाश्ता बनकर रेडी है। तो इसको हम निकाल लेते हैं अब एक प्लेट में। इसी तरीके से आप चाहें सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं या फिर एक दूसरा तरीका भी है मेरे पास। यहाँ पर मैंने एक तवा चढ़ाया है, तवा पर एक चमचा बैटर डालकर इस तरीके से डोसे की तरह फैला दिया है। कोई दिक्कत नहीं है, आराम से फैल जाता है और ऊपर से डाला है थोड़ा सा तेल। जब नीचे से ये हल्का सा क्रिस्प होने लगे आपको पता लग जाएगा जो इसकी सतह है वो ब्राउन हो जाएगी। बस ऊपर से हम थोड़ा सा वही मिक्सचर यानी कि आलू मसाला डालकर इस डोसे को फोल्ड कर देंगे। और आप बताइए एक ही सामान से दो तरीके का हमारा नाश्ता बनकर यहाँ पर रेडी है। अब ये जो मैं नाश्ता है मैं आपको कट कर कर दिखा देती हूँ। ऊपर से जितना क्रिस्प है अंदर से उतना ही सॉफ्ट फुला फुला स्पंजी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। घर में बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है। इस रेसिपी को अगर आप टिफिन में भी दोगे तो ये बचकर नहीं आएगी। और इधर आप डोसे की क्रिस्पीनेस भी देख लीजिए, बाज़ार का डोसा भी इस डोसे के सामने फेल है और बहुत हेल्दी डोसा है। तो एक ही बैटर से हमारे दो तरीके के नाश्ते बनकर तैयार है। आप इसको सॉस के साथ या फिर नारियल चटनी के साथ खाकर एंजॉय ले सकते हैं। तो अगर आज की recipe अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.